हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं अरुण और आप सभी देख रहे हैं crypto arun hindi चैनल। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ice decentralized future के कुछ महत्वपूर्ण अपडेट के ऊपर। यानी कि दोस्तों कह सकते हैं कि केवाईसी के रिगार्डिंग काफी बड़ा अपडेट आइस की तरफ से अनाउंस कर दिया गया है। अब दोस्तों यहाँ पे इस अपडेट को देखने के बाद आप सच में हैप्पी हो जाएंगे, खुश हो जाएंगे। तो दोस्तों चलिए इस अपडेट को जानते हैं और दोस्तों बात करेंगे इसके साथ साथ इसके मेरिट के बारे में और कब तक इसका केवाईसी एंड हो जाएगा उसके ऊपर भी। और दोस्तों सबसे मुख्य जानकारी प्राइस क्या हो सकती है आइस की। तो दोस्तों चलिए कई सारे फैक्टर हैं उसको जानते हैं और समझते हैं और इसके न्यू अपडेट को भी जान लेते हैं। सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं नीचे आइस की तरफ से क्या अपडेट आया है मात्र 20 घंटे पहले। देख सकते हैं दोस्तों आइस ने खुद यहाँ पे लिखा है इंपॉर्टेंट कम्युनिटी अपडेट, देख सकते हैं ऊपर लिखा गया है KYC step one is now available for the iOS web version। देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे लिखा है iOS web version। देख सकते हैं दोस्तों जितने भी एप्पल का वेब वर्जन, जितने भी लोग अपने एप्पल फोन में, आईफोन में यहाँ पे इसकी जो माइनिंग करते हैं उनके लिए दोस्तों केवाईसी स्टेप वन लाइव हो चुका है, अवेलेबल हो चुका है। यानी कि दोस्तों जितने भी आईफोन यूजर है, मोटी मोटा बता दूं यहाँ पे कि वो लोग अपने केवाईसी को कंप्लीट कर पाएंगे ईजिली। अब दोस्तों यहाँ पे लिखा गया है नीचे फेस रिकॉग्नाइजेशन फ्रीक्वेंसी अपडेटेड। देख सकते हैं दोस्तों आप सभी को मालूम है कि जिन लोगों को केवाईसी का स्लॉट मिला था पहले उन सभी लोगों को फेस रिकॉग्नाइजेशन करना पड़ता था। उसमें भी दोस्तों कुछ चेंजेस दिए गए हैं इसकी तरफ से। Required every five days not daily, यानी कि दोस्तों वहां पे प्रत्येक दिन आपको जो है फेस रिकॉग्नाइजेशन करना पड़ता था। अब मात्र दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं required every five days not daily. यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों मात्र आपको पांच दिन में एक बार करना होगा और आपको यहाँ पे प्रत्येक दिन नहीं करना होगा। रिक्वायर्ड एवरी फाइव डेज, प्रत्येक पांच दिन में एक बार, not daily. अब दोस्तों यहाँ पे लिखा गया है mandatory app update, please use the latest version for full functionality, older version are no longer supported. देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे क्लियर लिखा गया है। अगर आपको इन सभी सुविधा इन सभी सुविधाओं का लाभ उठाना है तो दोस्तों यहाँ पे आपको सबसे पहले अपने एप्लीकेशन को अपडेट करना होगा, उसके बाद ही दोस्तों इन सभी का यूज आप कर पाएंगे। अब दोस्तों आप समझ गए होंगे कि इन सभी में क्या मुख्य जानकारी दी गई थी। यानी कि दोस्तों एप्पल यूजर के लिए केवाईसी का स्लॉट ओपन कर दिया गया है और दोस्तों जितने भी एंड्रॉइड और आईफोन के यूजर हैं उन सभी को अब मात्र पाँच दिन में एक बार ही करना होगा, प्रत्येक पाँच दिन पे, डेली नहीं करना पड़ेगा जो है केवाईसी का। काफ़ी लोग परेशान हो गए थे दोस्तों, डेली कर भी नहीं पा रहे थे अपने केवाईसी को। यहाँ पे जो केवाईसी इमोशन वेरिफिकेशन है तो दोस्तों आप सभी को मालूम है यहाँ पे कोई टाइप को आपको इमोशन दिखाना होता है, यानी कि एक एक्टर बनना होता है, कभी रोना होता है, कभी हंसना होता है, कभी सैड होना पड़ता है, कभी आश्चर्यचकित होना पड़ता है, ये सभी करके आपको दिखाना पड़ता है यहाँ पे आइस को। तो दोस्तों समझ सकते हैं कितना इंटरेस्टिंग यहाँ पे केवाईसी है। हालांकि दोस्तों पहली बार ऐसी कोई जो है माइनिंग एप्लीकेशन जो है इस तरह से अपना केवाईसी का स्लॉट जो है ला रहा है, इस तरह से केवाईसी पूरा करवा रहा है। अब दोस्तों यहाँ पे ये तो रही इसकी आज के अपडेट के ऊपर बात। अब दोस्तों सबसे मुख्य जो बात है इसके ऊपर चर्चा करते हैं। दोस्तों आप सभी को मालूम है कि आइस जनवरी से फरवरी के बीच में लिस्ट होने वाला है इथेरियम के ब्लॉकचेन पे। यानी कि दोस्तों कह सकते हैं कि इथेरियम स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट आपको मिल जाएगा, प्रोवाइड कराया जाएगा, ऑडिट कराया जाएगा आप सभी को। देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे लिखा गया है इथेरियम स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट ऑडिट। यानी दोस्तों यहाँ पे आप सभी को मालूम है कि इथेरियम का जो गैस फीस वगैरह होता है इथेरियम नेटवर्क का, वो काफ़ी ज़्यादा हाई होता है। तो दोस्तों यहाँ पे हम इथे आप जो अपने टोकन को विड्रॉ करना चाहेंगे तो दोस्तों काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे हमें आ, कह सकते हैं कि फीस पे करना पड़ेगा, गैस फीस पे करना पड़ेगा। बट दोस्तों यहाँ पे आपको परेशान नहीं होना है। आइस ने पहले बताया भी था कि इसका खुद का जो है ब्लॉकचेन डेवलप हो रहा है, जब तक वो बेस्ट नहीं हो जाता, जब तक वो एक कह सकते हैं दोस्तों जब तक वो अपना अच्छा से वर्क ना करने लग जाए तब तक ये अपने ब्लॉकचेन पे इसे लिस्ट नहीं करेंगे। तो दोस्तों आपको टेंशन बिल्कुल भी नहीं लेना है, आपका कोई भी ब्लॉकचेन नेटवर्क का कोई भी आपको फीस नहीं लगेगा। यहाँ पे दोस्तों ये अपने खुद के ब्लॉकचेन पे ही शिफ्ट होगा, आइस ओपन नेटवर्क के नाम से इसका ब्लॉकचेन रहेगा, वहीं पे शिफ्ट होगा, वहीं से आप अपने टोकन वगैरह को विड्रॉ कर पाएंगे। यानी कि दोस्तों खुद का ये ब्लॉकचेन डेवलप कर रहा है। तो दोस्तों समझ सकते हैं कितना ज़्यादा यह एक लेजी ट्रूली प्रोजेक्ट है। अब दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं लिखा गया है roll the KYC step on 100% of Android and web iOS version. यहाँ पे देख सकते हैं जैसे ये 100% KYC step one complete हो जाएगा सभी का, तब दोस्तों ये सारे जो है जितने भी ये प्रोग्राम है लाए जाएंगे आप सभी लोगों के लिए। एस्टिमेटेड टाइम फ्रेम है इन इस मिडल दिसंबर और अर्ली जनवरी, मिडिल दिसंबर यानी कि 15 दिसंबर से कह सकते हैं अर्ली जनवरी, जनवरी की स्टार्टिंग में सात सात जनवरी या फिर कह सकते हैं ज़्यादा से ज़्यादा अधिक जाएं तो 15 जनवरी, यानी कि 15 दिसंबर से लेकर 15 जनवरी के बीच में ये सारे कार्य जो हैं कंप्लीट हो जाएंगे। अब दोस्तों ये चीज़ आप समझ गए होंगे। अब बात करते हैं कि इसकी जो है इसके टोकन की वैल्यू क्या हो सकती है। तो दोस्तों सबसे पहले इसकी एप्लीकेशन में मैं आपको ले जाना चाहूँगा, दिखा देता हूँ इसका एप्लीकेशन ओपन करके। देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे इसके एप्लीकेशन में का कितना तेज़ी से मेरा टोकन माइनस हो रहा है यहाँ पे। तो दोस्तों यहाँ पे आप सभी को मालूम है कि हमें अधिक तेज़ी से टोकन भी मिलता है, अधिक अधिक तेज़ी से जो हमारा टोकन माइनस भी किया जाता है अगर हम यहाँ पे माइनिंग नहीं करते हैं तो। तो दोस्तों यहाँ पे कह सकते हैं कि जो इसकी सप्लाई है वो भी ठीक ठाक है, कह सकते हैं ज़्यादा है इसकी सप्लाई। तो दोस्तों यहाँ पे चांस कम हो जाता है कि इसकी जो है वैल्यू इसके टोकन की, जब सप्लाई ज़्यादा है तो दोस्तों डिमांड कितना भी रहेगी, डिमांड तो पूरा होता जाएगा लोगों का। तो दोस्तों यहाँ पे प्राइस जो है इसकी ज़्यादा नहीं रहेगी, सप्लाई ज़्यादा है तो दोस्तों जाहिर सी बात है यहाँ पे इसकी जो है प्राइस कम रहेगी। दोस्तों कम क्या रहेगी, फिर भी जीरो पॉइंट कुछ डॉलर करके रहेगी। और बाद में दोस्तों इसकी जो प्राइस है एक डॉलर, दो डॉलर, तीन डॉलर को भी टच कर सकती है बाद में। पर दोस्तों स्टार्टिंग में जीरो पॉइंट कुछ डॉलर करके इसकी प्राइस रहेगी। तो दोस्तों अब आप समझ गए होंगे इसकी केवाईसी के अपडेट के बारे में और इसके प्राइस वगैरह के बारे में भी आपको कुछ ना कुछ नॉलेज तो हुई होगी। बाकी दोस्तों यहाँ पे आपको अब जल्द से जल्द केवाईसी का स्लॉट प्रोवाइड किया जाएगा। आई होप यहाँ पे 50% से अधिक ही लोग होंगे जिनकी केवाईसी अभी तक कंप्लीट नहीं हुई है। बाकी दोस्तों किन किन लोगों की केवाईसी कंप्लीट हो गई है वो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं कि मेरी केवाईसी कंप्लीट हो गई है।
जिन लोगों की केवाईसी अभी तक नहीं पूरी हुई है वो लोग भी बताएं कि कमेंट में, भाई अभी तक मुझे केवाईसी का स्लॉट नहीं मिला। तो दोस्तों दोनों लोग कमेंट कीजिए। बाकी दोस्तों जो भी चीज़ आपको ना समझ में आए उसके बारे में भी मुझे बताइए, मैं नेक्स्ट वीडियो में उसे इंप्रूव करने की कोशिश करूंगा, उसे बताने की कोशिश करूंगा। तो दोस्तों चलिए मिलते हैं किसी और नए शानदार वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, टेक केयर, बाय।